हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का राजस्थान एकेडमी पर। मैं pravin sir आप सभी लोगों के साथ में, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, कंटिन्यूअसली lab assistant यानी प्रयोगशाला सहायक भर्ती प्रतियोगी परीक्षा के लिए क्लासेस लेकर के आ रहा हूं। और हमने सबसे पहले physics यानी भौतिक विज्ञान के सिलेबस को शुरू किया है और इसके अंतर्गत पहली जो हमारी यूनिट दे रखी है विद्युत स्थिर सॉरी स्थिर वैद्युतिकी, उसको अपन ने कंप्लीट किया था। और उसके बाद में दूसरी यूनिट अपन ने शुरू करी थी विद्युत धारा। कौन सी यूनिट स्टार्ट करी थी? विद्युत धारा। और विद्युत धारा के अंतर्गत अपन ने कल लास्ट क्लास के अंतर्गत ये समझा था कि विद्युत धारा होती क्या है और धारा घनत्व क्या होता है यानी करंट डेंसिटी क्या होती है, और इसका जो बेसिक इंट्रोडक्शन था वो अपन ने लिया था। आज अपन उससे आगे की कुछ चीजों को समझेंगे और किरचॉफ्स के नियम जो आपके सिलेबस में है और जो आपके व्हीटस्टोन ब्रिज, पोटेंशियोमीटर, मीटर सेतु दे रखे हैं उनके बारे में भी बात करेंगे। तो आप सभी लोग अपने कॉपी, किताब और पेन लेकर के तैयार हो जाइए और आज की क्लास के नोट्स बनाना शुरू करिएगा। कल की क्लास मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को पसंद आई होगी और आज की क्लास के अंतर्गत भी मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपको हर एक चीज क्रिस्टल क्लियरली समझ में आ जावे। ठीक है, एक बार मैं यहाँ से सेट कर देता हूं, सब कुछ आपका प्रॉपर हो चुका है। वैसे तो आवाज वगैरह चेक कर लेते हैं, आ, सभी तक प्रॉपर आ रही है आवाज वगैरह, है ना? किसी भी प्रकार की अगर देखो फिर भी समस्या रह जाती है कभी-कभी रिकॉर्डिंग के टाइम, तो वो चीज आप कमेंट में करके बता सकते हैं हमें। चलिए तो आज की क्लास का करते हैं आगाज एक नए जोश और जुनून के साथ में। बदल जाओ वक्त के साथ या फिर वक्त बदलना सीख जाओ, बदल जाओ वक्त के साथ या फिर वक्त बदलना सीख जाओ। मजबूरियों को कोसना, मजबूरियों को कोसना बंद करो और हर हाल में चलना सीख जाओ, और हर हाल में चलना सीख जाओ। चलिए दोस्तों, आज की क्लास को मैं करने जा रहा हूं शुरू और आप सभी लोगों को सबसे पहले धारा के बारे में थोड़ा सा वापस बता देता हूं कि धारा का मतलब है आवेशों का प्रवाह और धारा घनत्व का मतलब होता है कि किसी भी काट क्षेत्र के एक विशेष बिंदु से गुजरने वाली धारा को धारा घनत्व कहते हैं। अब अपन पढ़ने जा रहे हैं एक नई डेफिनेशन या एक नई शब्दावली जिसे अपन कहते हैं अपवाह वेग। आप लिखेंगे सभी अपनी कॉपी के अंदर अपवाह वेग, अपवाह वेग।
अपवाह वेग का मतलब है ड्रिफ्ट वेलोसिटी। क्या है? ड्रिफ्ट वेलोसिटी। तो हम बात करने जा रहे हैं ड्रिफ्ट वेलोसिटी के बारे में, ठीक है। अपवाह वेग, अपवाह वेग का मतलब है बेसिकली केवल इतना सा कि कोई भी हमारा ऑब्जेक्ट है, कोई भी वस्तु है, उसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन यूं ही बिना किसी कारण के, आपको पता होगा इलेक्ट्रॉन्स मूव करते रहते हैं थोड़ा थोड़ा, बहुत हल्का हल्का सा, तो वो जो हल्का हल्का सा इधर से उधर, इधर से उधर, इधर से उधर जो मोशन कर रहे हैं, उसके कारण जो आपके धारा या फिर आप कह सकते हैं कि जो इलेक्ट्रॉन है उनके चलने की जो वेलोसिटी है उसे अपन कहते हैं अपवाह वेग। और आपको अपवाह वेग या जो है इनसे रिलेटेड कोई क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को नहीं मिलेगा। आपको तो आपके केवल विद्युत परिपथ यानी किरचॉफ्स का प्रथम नियम, द्वितीय नियम और जब आपको मीटर सेतु, व्हीटस्टोन सेतु पढ़ाया जाएगा तब क्वेश्चन आने वाले हैं। ये तो केवल एक अंडरस्टैंडिंग के लिए आपका बेसिक तैयार किया जा रहा है कि आपको ये चैप्टर समझ में आवे कि हाँ ये चैप्टर है क्या, है ना। तो अपवाह वेग का आपको डायरेक्ट फॉर्मूला केवल याद रखना है और इसका रिप्रेजेंटेशन। तो इसका रिप्रेजेंटेशन होता है वीडी से। किससे रिप्रेजेंटेशन होता है? वीडी से, ठीक है। और वीडी इज इक्वल टू होता क्या है? तो वीडी इज इक्वल टू होता है E into capital E upon में एम इंटू टाउ, यानी small e into capital E upon में एम इंटू में टाउ, ठीक है। यहां पर आप लोगों को क्लियरली दिख रहा है कि VD is equal to E, E upon में एम इंटू टाउ है। इसी में जो ए बराबर है, अगर हमसे त्वरण पूछा जाता है तो हम कहेंगे ई ई अपॉन में एम। समझ में आ गई बात? त्वरण क्या कहेंगे? ई ई अपॉन में एम कहेंगे, ठीक। ए मतलब है यहाँ पर त्वरण की बात की जा रही है। आप लिख लो, जहां ये फॉर्मूले केवल सीधे सीधे पूछे जा सकते हैं इसलिए लिखना है। जहां कैपिटल ई का मतलब है विद्युत क्षेत्र, पहली चीज। स्मॉल ई का मतलब है जो भी आपका आवेश होगा वो, ठीक है। और ए का मतलब है त्वरण, एम का मतलब है द्रव्यमान, क्या है? द्रव्यमान। और आपका जो है क्या बच गया? ई आ गया, ई आ गया, ठीक है। वीडी आपको पता ही है, अपवाह वेग होता है। और ये जो टाउ होता है, इस टाउ का मतलब होता है बेसिकली आपके क्या, तो आप इस टाउ को कह सकते हैं समय, या फिर आप कह सकते हैं कि रिलैक्सेशन, है ना, इसको इंग्लिश में कहा जाता है रिलैक्सेशन टाइम। तो आप ये जो है बेसिकली समय को रिप्रेजेंट कर रहा है।
तो टाउ हो गया समय, एम हो गया द्रव्यमान, ए हो गया त्वरण, ई हो गया आवेश, कैपिटल ई हो गया विद्युत क्षेत्र। ये है आपके क्या, आपका अपवाह वेग का सूत्र। इसे समय को हिंदी में जो है आप मध्य मुक्त या माध्य मुक्त समय भी कहते हैं, यानी मीन फ्री टाइम, ठीक है। हालांकि अपने को उससे कोई ज्यादा ध्यान नहीं रखना है। और ये जो टाइम होता है ये दो इलेक्ट्रॉनों के टक्कर के बीच का समय होता है, जित इतना डीप में अपने को नहीं जाना। अब आगे बढ़ो, इसमें ही लिखो मोबिलिटी यानी गतिशीलता, गतिशीलता, ठीक है, मोबिलिटी किसकी बात कर रहे हैं अपन, गतिशीलता की बात करते हैं। गतिशीलता का मतलब भी यही है, इलेक्ट्रॉनों का चलना फिरना है ना, बस उसकी ज्यादा डीप में मत जाइएगा, ये चीजें बहुत मतलब आप समझने के लिए भी इसमें टाइम देना पड़ेगा। जो चीज अपने काम की नहीं उस पर क्यों टाइम वेस्ट करें। इसमें भी बस फॉर्मूला याद रखना, म्यू बराबर होता है small E capital E upon में एम, ठीक है। क्या होता है, स्मॉल ई कैपिटल ई नहीं, सॉरी, इसमें टाउ आ जाएगा, ये स्मॉल ई टाउ अपॉन में एम, ठीक है। और आपको पता है कि ई टाउ अपॉन में एम, इसका मतलब अपन इसे लिख सकते हैं वीडी, ड्रिफ्ट वेलोसिटी अपॉन में कैपिटल ई। तो म्यू बराबर आ गया ई टाउ अपॉन में एम, वीडी अपॉन में ई लिख सकते हैं। और अगर मान लीजिए कि यहां पर ई जो है वो समान हो जाए, ई समान हो, समान होने का मतलब है कि ई जो है आपका इलेक्ट्रिक फील्ड है, विद्युत क्षेत्र है, वो यूनिफॉर्म हो, कांस्टेंट हो, तो ऐसे में क्या होगा कि ई जो है आपका कांस्टेंट रहेगा, तो म्यू डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा वीडी के। यानी अगर आपका गतिशीलता मोबिलिटी बढ़ रही है तो अपवाह वेग ड्रिफ्ट वेलोसिटी भी बढ़ेगी, ये आपको याद रखना है। और आप इसको ऐसे भी याद रख सकते हो, ऐसे नहीं रखो तो mu one upon mu two बराबर होगा वी डी वन अपॉन में वी डी टू, ये भी आप याद रख सकते हो, ठीक है। समझ में आ गई बात। तो ये है गतिशीलता से संबंधित कुछ छोटे-छोटे फॉर्मूले जो आपको याद रखने हैं। तो म्यू बराबर होता है ई टाउ अपॉन में एम, वी डी अपॉन में ई, ई अगर समान हो तो म्यू डायरेक्टली प्रोपोर्शनल वी डी और mu one upon mu two बराबर V D one upon V D two हो जाएगा, ठीक। तो ये था अपना अपवाह वेग ड्रिफ्ट वेलोसिटी और ये है अपनी गतिशीलता मोबिलिटी। क्लियर, ये आप नोट डाउन कर लीजिए, फिर बढ़ते हैं आगे की तरफ, ठीक है। जल्दी से नोट डाउन करिएगा फटाफट, आगे बढ़ते हैं फिर।
अब छोटी छोटी सी दो बातें और रही है, एक तो विद्युत धारा और अपवाह वेग में क्या संबंध है और एक अपवाह वेग और विभवांतर में क्या संबंध है। उसके बाद में सीधा अपने टॉपिक जो सिलेबस में है उसके बारे में बात करेंगे, यानी किरचॉफ्स नियम की। तो अब आप लिखेंगे, हेडिंग डालेंगे, हेडिंग डालिएगा आप अपवाह वेग, अपवाह वेग तथा अपवाह वेग तथा विद्युत धारा में संबंध, विद्युत धारा में संबंध यानी relation between drift velocity and current. तो अपवाह वेग और जो अपना विद्युत धारा है उन दोनों में क्या संबंध होता है वो हमें याद रखना है। तो इनका जो संबंध होता है वो क्या होता है, वो संबंध होता है आपका आई बराबर क्या होता है, विद्युत धारा बराबर होता है N A E V D. क्या होता है, N A E V D. N का मतलब है आपका यहां पर क्या, आवेशों की संख्या। तो आप लिखेंगे जहां, ये बस याद रखने हैं क्योंकि ये आपके विद्युत धारा से संबंधित चैप्टर है, तो हो सकता है कि इसमें जो है छोटी छोटी चीजें जो विद्युत धारा से संबंधित है उन पर बेस्ड क्वेश्चन पूछे। हालांकि नहीं पूछा अभी तक तीन साल की वैकेंसीज के अंदर तो, लेकिन अगर जो है देखो एक जो इंपॉर्टेंट एरिया था वो कवर हो चुका है क्वेश्चंस का, अब जो एरिया बचा है वो थोड़ा सा डीप लेवल पर जाकर बचा है, हो सकता है वहां से क्वेश्चन पूछ ले, इसलिए थोड़ा सा पहले से तैयार रहे। तो जहां एन की वैल्यू क्या है, तो ये है आवेश की संख्या। एन क्या है, आवेश की संख्या। ठीक है, पहली चीज आपको ये याद रखनी है। फिर वीडी आपको पता ही है, अपवाह वेग है। ए एक आपको याद रखना है, तो ए जो होता है वो काट क्षेत्र होता है। ए क्या होता है, क्रॉस सेक्शनल एरिया, यानी काट क्षेत्रफल, इंग्लिश में कहते हैं क्रॉस सेक्शनल एरिया। ठीक है, कोई इंग्लिश मीडियम का विद्यार्थी है तो वो साथ के साथ लिख सकता है कि relation between current and drift velocity, current is equal to N E N A E V D, और जहां पर यानी where N is number of charges, A is cross sectional area, E is charge and V D is drift velocity of the charges. Clear? ठीक है, अब यहां पर भी अगर ये हो जाए क्या, आई जो है वो समान हो।
आई समान हो, आपका जो आई है यानी जो करंट है वो मान लीजिए फिक्स हो गया या यूनिफॉर्म हो गया, एक कांस्टेंट वैल्यू हो गई, तो हम ये कह सकते हैं कि ए वी डी जो है वो एक नियतांक बन जाएगा, क्योंकि एन और ई तो ऑलरेडी कांस्टेंट होते हैं। तो आपका ए वी डी जो है यानी क्रॉस सेक्शनल एरिया गुणा ड्रिफ्ट वेलोसिटी एक नियतांक हो जाएगा, कांस्टेंट हो जाएगा। तो हम इसको ये भी लिख सकते हैं कि A one V D one is equal to A two V D two. समझ में आ गई बात? क्या लिख सकते हैं? A one V D one is equal to A two V D two. Clear? समझ में आ गई बात? तो इस चीज को आप जो है नोट डाउन कर लीजिए। इसको मैं थोड़ा सा साइड में करता हूं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जावे और आप जो है अच्छे से नोट्स भी बना सकें, है ना। जल्दी से बना लीजिए नोट्स बढ़िया वाले। ये लो, ये लीजिए, जल्दी करिएगा फटाफट, है ना। उसके बाद में जो लास्ट अपने एक थ्योरी वाला पोर्शन है ये लिख लेना, आपका काम कंप्लीट हो जाएगा थ्योरी वाला। फिर अपने को सीधे सीधे न्यूमेरिकल क्वेश्चंस जहां से पूछे जाते हैं, यानी कि किरचॉफ्स के नियम है, व्हीटस्टोन ब्रिज है, मीटर ब्रिज है, पोटेंशियोमीटर है, उनको एक एक क्लास में एक एक को कंप्लीट करूंगा। यानी अब आपने केवल और केवल जो है ये आज एक क्लास हो गई है, दो क्लासें मतलब हो जाएगी इस टॉपिक की, और बाद में अपने पांच ही टॉपिक बचेंगे, तो पांच क्लासें और, और फिर दो तीन क्लासें अपने किसकी बढ़िया प्रैक्टिस की, यानी दस ही क्लासें मैं कोशिश करूंगा इस टॉपिक की भी लूं, क्योंकि मेरा टारगेट है कि छोटी क्लासें हो और अच्छा कंटेंट हो और क्वेश्चन प्रैक्टिस भी साथ के साथ हो, तो आप जल्दी से जल्दी देख सकेंगे। और लंबा ड्यूरेशन वाली क्लासें लूंगा ना तो मजा नहीं आएगा। आप लोग जो है फिर क्या करेंगे, थोड़ा थोड़ा देख के छोड़ दोगे, क्या फायदा, आपको भी फायदा नहीं है और मेरी जो इतनी एनर्जी वेस्ट होगी उसका भी बेनिफिट नहीं मिलेगा। समझ में आई बात? इसलिए अब आप आगे लिखेंगे अपवाह वेग या अपवहन वेग भी कहते हैं जिसे, तो आप अपवहन वेग यानी ड्रिफ्ट वेलोसिटी, अपवहन वेग तथा विभवांतर, इसको मिटाएंगे, अपवहन वेग तथा विभवांतर में संबंध।
ठीक है, अपवहन वेग यानी ड्रिफ्ट वेलोसिटी एंड विभवांतर मतलब पोटेंशियल डिफरेंस, इनके बीच में क्या संबंध होता है? तो इनके बीच में संबंध जो है वो डायरेक्टली नहीं होता, इसका संबंध हम डेराइव करते हैं। कैसे? इलेक्ट्रिक फील्ड यानी विद्युत क्षेत्र बराबर होता है पोटेंशियल डिफरेंस अपॉन में लंबाई। ये एक रिलेशन भी छोटा सा याद रखना कि विद्युत क्षेत्र बराबर क्या होता है, विभवांतर पोटेंशियल डिफरेंस अपॉन में लंबाई, जो भी अपना वायर है वो वायर, ठीक है, उस वायर का भाई विद्युत क्षेत्र कितना होगा और विभवांतर यानी पोटेंशियल डिफरेंस कितना है और एल यानी उस वायर की लंबाई कितनी है, ठीक। तो अगर E बराबर V अपॉन में L है और हम ये बात जानते हैं कि VD बराबर होता क्या है, तो VD यानी drift velocity is equal to होता है small e into tau upon में m, यही होता है। अरे यही होता है VD is equal to E tau upon में m, और इंटू में क्या आ जाएगा अपना V, इंटू में क्या आ जाएगा V, ठीक है। एक सेकंड, एक सेकंड, ये क्या कर दिया रे मैंने, एक मिनट। ड्रिफ्ट वेलोसिटी का जो फॉर्मूला था वो था अपना, अच्छा मैंने एल नहीं लगाया था ना, हाँ हाँ एक मिनट, तो ई टाउ अपॉन में एम गुणा में आ जाएगा क्या आपका, तो V अपॉन में एल, बस ये था, एल नहीं लगाया था। तो VD is equal to E tau upon में m into V अपॉन में एल, और यहां से हम ये कह सकते हैं सीधा सीधा कि ड्रिफ्ट वेलोसिटी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है किसके, पोटेंशियल डिफरेंस के यानी विभवांतर के। तो आप लिख लेंगे जहां V का मतलब है विभवांतर, पोटेंशियल डिफरेंस विभवांतर, ठीक, और जो आपका L है वो है लंबाई, L क्या है लंबाई, और E टाउ M ये सब आपको पता ही है ऑलरेडी, VD वगैरह। तो ये था आपका थ्योरेटिकल पोर्शन जो आपसे जो है विद्युत धारा का बेसिक एकदम बिल्कुल कहते हैं ना जिसे, वो मैंने आपके साथ में कंप्लीट किया है। धारा को अभी तक आपने केवल समझा है कि करंट क्या होता है और करंट का अलग अलग जो संबंध है वो कैसे अपन डिफाइन कर सकते हैं, वो अपन ने समझा है। अब आप इसको ऐसे भी डिफाइन कर सकते हैं, देखो कि I is equal to N A V D है, और VD की वैल्यू अगर मैं ये रखूं E टाउ V अपॉन में एम एल, तो बताइए I और V में एक रिलेशन आएगा या नहीं। तो जो ओम्स नियम है ना, V is equal to I R, अरे वो V equal to I R इसको और इसको कंबाइंड करने पर ही आया था, समझ में आई बात। तो ये बेसिक लेवल की चीजें इसलिए बताई है क्योंकि कुछ क्वेश्चन ऐसे हो सकते हैं जो डायरेक्टली आपके फॉर्मूला बेस पूछे जाए, फिर आप वहां पर अटक जाओ, तो ये अच्छी बात नहीं है, इसलिए मैंने आपको ये क्लियर कर दिया है। अब अपना जो नया टॉपिक है वो बहुत ही शानदार होने वाला है और वो है किरचॉफ के नियम। क्या होगा टॉपिक? किरचॉफ के नियम। ठीक है, तो अब आप हेडिंग डालेंगे आगे, जहां से अपने डायरेक्ट भी क्वेश्चन आएंगे और सिलेबस में भी वही चीज दे रखी है और वो दे रखा है किरचॉफ के नियम, किरचॉफ के नियम। और इंपॉर्टेंट यही है भैया, फाइव स्टार लगाओ इसके ऊपर, है ना, और जैसे ही आपका सिलेक्शन हो जाए ना तो मुझे फाइव स्टार जरूर खिलाना किरचॉफ के नियम को पढ़ने की वजह से। ठीक, चलो तो दोस्तों आपने जो ये किरचॉफ का नियम टॉपिक डाल दिया होगा अपनी कॉपी में, इस किरचॉफ के नियम के टॉपिक को अपन पढ़ेंगे अगली क्लास के अंदर, क्योंकि आप लोगों ने जो ये किरचॉफ के नियम वाला टॉपिक है इसको बेसिक से समझना है और क्वेश्चन प्रैक्टिस भी करनी है। तो कल जो वीडियो आएगा उस वीडियो में किरचॉफ के नियम प्रथम और द्वितीय दो नियम है, दोनों नियम को एक साथ ही निपटा दिया जाएगा और इन पर बेस्ड क्वेश्चन जो होंगे वो भी करवा दिए जाएंगे। उसके बाद में एक वीडियो व्हीटस्टोन का आएगा, एक मीटर सेतु का, एक पोटेंशियोमीटर का, और लास्ट में फिर अपने साथ साथ में क्वेश्चन हो जाएंगे और ये चैप्टर भी अपना कंप्लीट हो जाएगा। पूरी प्लानिंग के साथ हम चल रहे हैं, कहीं पर भी आपको किसी प्रकार की समस्या नहीं होगी, बिल्कुल भी आपको डरना नहीं है और अच्छे से पढ़ाई में मन लगा करके पढ़ना है। तो धन्यवाद। आज का लेक्चर अपन ये छोटा ही रख रहे हैं, हो सकता है बीस से पच्चीस मिनट का भी नहीं हुआ हो ये लेक्चर, लेकिन मिलेंगे अगले लेक्चर में ही। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।